तो ये बताने की किसी को जरूरत नहीं कि वाटर टैंक क्या होता है, ठीक है। क्लासिफिकेशन अगर हम लोग करें वाटर टैंक का तो एलिवेशन के बेसिस पे तीन तरह के वाटर टैंक होते हैं, underground, resting on ground and elevated और ओवरहेड वाटर टैंक, ठीक है। जनरली हमें ओवरहेड वाटर टैंक ही पढ़ने होते हैं वाटर सप्लाई के लिए, क्योंकि ग्रेविटी के थ्रू वाटर सप्लाई करना पड़ता है। वाटर टैंक को शेप के बेसिस पे भी डिफाइन कर सकते हैं, circular tank, rectangular tank, Intze tank, ये टैंक हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Then circular tank with conical bottom, spherical tanks etcetera, ठीक है। तो मैंने क्लास आपको क्लासिफिकेशन बता दिया based on elevation, underground, resting on ground, elevated हो गया, शेप के बेसिस पर आपको बता दिया। अभी जो इंट्स टैंक होता है ये क्या होता है, तो basically these are dome shaped overhead water tank. एक इंजीनियर था इंट्स, उसके नाम के बेसिस पर है। तो इसमें क्या क्या कि अगर हम सिंपल एक सिलिंड्रिकल टैंक लेते हैं और इसमें अगर हम कुछ फ्लूइड फिल करते भरते हैं तो यहाँ पर क्या लगेगा, इस तरीके से प्रेशर हॉरिजॉन्टल लगेगा और जो साइडों में लगेगा वो तो लगेगा ही लगेगा, वर्टिकल प्रेशर लगेगा और हुप टेंशन आएगी। इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर ये डोम शेप, ऊपर तो डोम बनाई, यहाँ पर जो इसकी बॉटम थी इसको भी डोम शेप बना दी। तो यहाँ पर जैसे आर्च में एक्शन होता है ना, सारा का सारा लोड अबटमेंट पर जाता है, उसी तरीके से अब यहाँ पर जो भी फ्लूइड होगा, इस फ्लूइड का प्रेशर जब यहाँ आता है तो वो वर्टिकल में यहाँ पर जो रिंग बीम लगी होती है इस पर रखा होता है वहां पहुंच जाता है, या कहिए कॉलम पर एक्सेल लोड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से जाएगा, तो ये इसको हमें पढ़ना होता है। बाकी ये पिक्स वगैरह आप देख सकते हो सब, ठीक है, इस तरह के टैंक हैं। ये स्फेरिकल टैंक हो गया, ठीक है, ये आपका इंट्स टैंक हो गया, ये रेक्टेंगुलर टैंक हो गए। चलिए, यूसेज ऑफ वाटर टैंक बताने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, इसको पढ़ लेंगे आप। इंट्स वाटर टैंक क्या है? So Intze water tanks are constructed to minimize the project cost because lower dome in this construction resists the horizontal thrust. This type of tank is simplest form as compared to circular tank. हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं। अब देखिए स्ट्रक्चरल कंपोनेंट क्या होते हैं आपके इंट्स टैंक के, तो टॉप स्फेरिकल डैम होता है, डोम होता है, टॉप रिंग बीम होती है, सर्कुलर साइड वॉल्स होती हैं, बॉटम रिंग बीम होती है, कोनिकल डोम, ठीक है, bottom peripheral dome, bottom circular girder, foundations, tower with columns and braces. इस तरह से ये सिलिंड्रिकल शेप होगी बीम, यहाँ पर ये सिलिंड्रिकल शेप होगी, यहाँ पर ये ऊपर डोम है, टॉप डोम हो जाएगा। यहाँ पर ये जो ये जो बॉटम स्लैब है इसको भी डोम की शेप में ऊपर की ओर कॉन्वेक्स उठाया जाता है, ठीक है, इस तरह से बनाया जाता है, ठीक। और ये आपका यहाँ पर ये इस तरीके से कोनिकल, कोनिकल शेप हो जाएगी, ये सिलिंड्रिकल है और यहाँ पर ये कोनिकल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी लोड जाएगा वो कहाँ पहुँच जाएगा, आपका कॉलम पर पहुँच जाएगा, कॉलम को। डिज़ाइन क्राइटेरिया क्या होता है एज पर IS code, तो पहले मैं थोड़ा सा अपनी तरफ से आपको बता देता हूँ। मेनली क्या होता है, ये हमने फ्लूइड मैकेनिक्स में भी पढ़ रखा है कि अगर आपके पास एक सिलेंडर है, ठीक है, इस तरीके से सिलेंडर है और इसके अंदर आपने क्या कर रखा है, कुछ फ्लूइड भर रखा है। इसके अंदर आपने क्या भरा हुआ है, फ्लूइड भरा हुआ है। तो फ्लूइड भरने से क्या होगा, आपको मालूम है फ्लूइड के अंदर हर पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर जो प्रेशर लगता है वो हर डायरेक्शन में क्या लगता है, सेम लगता है। तो यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल प्रेशर लगेगा उस हॉरिजॉन्टल प्रेशर की वजह से, अब अगर मैं इसका टॉप व्यू देखूं तो अगर मैं टॉप व्यू देखूंगा तो यहाँ पर क्या होगा, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल प्रेशर लगेगा और इस प्रेशर की वजह से ठीक है, यहाँ पे क्या लगेगा, ये कुछ प्रेशर लगेगा। इस प्रेशर की वजह से डायामीटर क्या होगा, इंक्रीज करने की कोशिश करेगा। ठीक है, जब डायामीटर बढ़ने की कोशिश करेगा तो सरकमफ्रेंस में अगर मैं कहीं पर भी इसके सरकमफ्रेंस को क्या करता हूँ, कट करता हूँ, तो वहां पर क्या प्रोड्यूस होगी, हुप टेंशन। क्या प्रोड्यूस होगी, हुप टेंशन। तो अगर हम इसको एक प्लेन से कट करें, अगर हम इसको क्या करें, एक वर्टिकल प्लेन से कट करें और कट करने पर देखें तो हमें क्या दिखाई देगा, हाँ, ये सोम का ही कॉन्सेप्ट है, सोम में हम लोग पढ़ते हैं।
अब मान लो इसकी थिकनेस जो है वो कितनी मान सकते हैं आप, टी, और यहाँ से यहाँ तक इनर डायमीटर आप डी मान लो, और यहाँ आप अगेन टी मान लो, और आप मान लो आप इसको एक मीटर की हाइट के लिए आप, आप कितनी हाइट मानकर चल रहे हैं, एक मीटर। तो जो प्रेशर लगेगा वो इस तरीके से लगेगा। अब याद रखिएगा किसी भी कर्व्ड सरफेस पर, अगर किसी भी कर्व्ड सरफेस पर जब प्रेशर लगता है तो हम लोग क्या करते हैं, सरफेस का प्रोजेक्शन लेते हैं। क्या लेते हैं, सरफेस का प्रोजेक्शन। तो ये जो कर्व्ड सरफेस होगी इसका जो प्रोजेक्शन मिलेगा आपको वो ये रेक्टेंगल मिलेगा। क्या मिलेगा, रेक्टेंगल। तो रेक्टेंगुलर सरफेस का जो एरिया हो जाएगा क्या वो डी इंटू वन हो जाएगा, और सब प्रेशर लग रहा है पी, तो प्लेन पर अंदर की ओर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा D into one into P, और इसकी वजह से ये जो सिलेंडर की जो वॉल है इसके अंदर क्या प्रोड्यूस होगी, हुप टेंशन। ठीक है, तो ये किसके इक्वल होगी, टू टी के इक्वल होगी, टू टी। तो यहाँ से टी क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा आपके पास पी डी अपॉन टू। तो हुप टेंशन आ गया आपके पास पी डी अपॉन टू, जहां पर पी क्या हो जाएगा, गामा एच। ठीक है, पी क्या हो जाएगा, किसी पॉइंट के लिए गामा एच हो जाएगा। बाकी आप जितनी डेप्थ कंसीडर कर रहे हो वहाँ का एवरेज प्रेशर भी ले सकते हो कि यहाँ का प्रेशर प्लस यहाँ का pressure P one plus P two upon two, या अगर आप इस पॉइंट पर मैक्सिमम प्रेशर की भी बात कर सकते हो, मैक्सिमम प्रेशर के लिए डिजाइन कर दो तो और ज़्यादा आपका ये क्या हो जाएगा, सेफ हो जाएगा। ठीक है, तो वॉल में आपका क्या आ रहा है, ये जो वॉल है सिलिंड्रिकल वॉल, इसके अंदर आपका क्या आ रहा है, हुप टेंशन आ रही है। तो इसे आप हुप टेंशन के लिए या हुप स्ट्रेस के लिए क्या करेंगे, डिजाइन करेंगे। अब जो मेन कंडीशन होती है, ठीक है, तो डिजाइन स्टार्ट करने से पहले कुछ अजम्पशन हमेशा की तरह होंगे। तो पहला अजम्पशन होगा at any section plane section remains plane even after bending. अगर बेंडिंग हो भी रही है तो प्लेन सेक्शन बेंडिंग के बाद भी प्लेन रहेंगे। दूसरा, both steel and concrete are perfectly elastic and the modular ratio has the value given in I S four five six. तो I S four five six में जो हमने जो मॉड्यूलर रेशियो पढ़े हैं वही फॉलो होंगे। दूसरा, in calculation of stresses for both flexural and direct tension और combination of both relating to resistance to cracking, the whole section of concrete including the cover together with the reinforcement can be taken into account provided the tensile stress in concrete is limited to table 1।
यानी कि बेसिकली आपका जो पूरा का पूरा क्रॉस सेक्शन होता है ये फ्लेक्सरल और डायरेक्ट दोनों तरह की टेंशन को क्या करता है, कैरी करता है। दूसरा, in strength calculation the concrete has no tensile strength. याद रखिएगा, स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते समय आप कंक्रीट की टेंसाइल स्ट्रेंथ को इग्नोर करेंगे। अभी मैं आगे इस पर फॉर्मूला भी बताऊंगा कि कैसे हम लोग कैलकुलेट करने वाले हैं। तो कंक्रीट की टेंसाइल स्ट्रेंथ को आप लोग कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक है, कंसीडर नहीं करेंगे। जो स्टील हम लोग कैलकुलेट करेंगे ये मानकर करेंगे कि सारा का सारा लोड कौन कैरी कर रहा है, स्टील कैरी कर रहा है। देन जो रीइंफोर्समेंट है उसके बारे में कुछ बातें कही गई हैं। अभी इन पर क्वेश्चंस करेंगे तो आपको सब मालूम चल जाएगा कि कहाँ पर कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया। अब ये जो ये लेटेस्ट कोड है मैं उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ आपको। ये I S double three, ये सब आपका I S double three seven zero two thousand nine, ये हम जो कुछ भी पढ़ रहे हैं, मैं यहाँ पर कोड लिख दे रहा हूँ, ये किसके अकॉर्डिंग है, ये जो कोड है आपका ये है I S double three seven zero part two two thousand nine, two thousand nine के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके चार पार्ट हैं I S double three seven zero की। पहला केवल ड्यूरेबिलिटी की बात करता है, दूसरा डिज़ाइन मेथड्स की बात करता है, तीसरा प्री स्ट्रेस है और चौथे में आपके कुछ कैलकुलेशंस वगैरह वो सब दी हुई हैं, ठीक है। तो पार्ट टू जो है वो हमारा सबसे ज़्यादा काम का है। अब यहाँ पर the minimum reinforcement in walls, floors and roofs in each of two direction at right angles within each surface zone shall not be less than 0.35% of the surface zone cross section as shown in figure. तो कितना 0.35% किसके लिए, for high strength deformed bars के लिए, and not less than 0.64% for mild steel reinforcement bars. तो अगर मैं मिनिमम रीइंफोर्समेंट की बात करूं तो minimum reinforcement H Y S D के लिए कितना 0.35% for mild steel, mild steel के लिए कितना है 0.64%।
जबकि आगे कह रहा है the minimum reinforcement can be further reduced to 0.24% for deformed bars and 0.4% for plain round bars for tanks having any dimension not more than 15 meter. मतलब अगर if tank dimensions are not more than 15 meter, are not more than 15 meter, in that case H by S D के लिए जो मिनिमम परसेंट हो जाएगी वो रहेगी 0.24% और माइल्ड स्टील के लिए जो सेम परसेंटेज है वो कितनी रहेगी 0.40%। ये लेटेस्ट कोड के अकॉर्डिंग है, जबकि जो न्यूमेरिकल आए वो पुराने कोड के बेसिस पर आए, तो वो न्यूमेरिकल भी मैं आपको करवा दूंगा। आगे इसमें एक और, एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट और है। आगे कह रहा है in wall slabs less than 200 mm in thickness the calculated amount of reinforcement may all be placed in one face. अगर टैंक की डायमेंशन 200 mm से कम है तो आप सारा का सारा रीइंफोर्समेंट एक ही फेस पर प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। Now for ground slab, ground slabs less than 300 mm thick, the calculated reinforcement should be placed in one face as near as possible to the upper surface consistent with the nominal cover, ठीक है। तो सेम चीज यहाँ पर 300 mm के लिए हो जाती है, उससे ज्यादा होगा तो फिर आपको दोनों फेसेस पर देना पड़ेगा। ये हम सिलिंड्रिकल टैंक के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। वैसे हाँ ये सभी के लिए दिया हुआ है कोड में, तो कि कोड में यहाँ पर उस तरीके से डिफाइन नहीं किया हुआ है। मिनिमम रीइंफोर्समेंट का एक फॉर्मूला और होता है, ठीक है। ये रेशो होता है F C T upon F Y, F C T upon F Y, जहां पर एफ सी टी जो होता है it is direct tensile strength of the immature concrete, ठीक है। एफ सी टी की वैल्यू आपको यहाँ पर दी होती है कंक्रीट के ग्रेड पर, M twenty five, M thirty, M thirty five, M forty, M forty five, M fifty, ये सारी वैल्यूज एफ सी टी की दी हुई हैं। और एफ वाई आपको मालूम ही है, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ रीइंफोर्समेंट। अब बात ये आती है कि आप जब ये कुछ भी कैलकुलेट करोगे तो इसके लिए आपको परमिसिबल स्ट्रेसेस चाहिए। तो अभी तक जो भी मैंने आपको बताया वो इसलिए नहीं था कि वहां से अभी आपको कुछ याद करना है या कुछ सीखना है, उसका मेन पर्पज ये था कि ये सारी कैलकुलेशंस करने के लिए आपको परमिसिबल स्ट्रेसेस मालूम होनी चाहिए। Permissible concrete stresses in calculation relating to resistance to cracking, यहाँ पर जो मेन क्राइटेरिया है लिक्विड स्टोरेज टैंक्स के लिए वो क्या है, क्रैक्स नहीं पड़ने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर grade of concrete and permissible concrete stresses. अब देखिए वैसे तो हम लोग आरसीसी मेंबर में, वैसे तो हम लोग आरसीसी मेंबर में, अभी थम जाओ बेटा, सब बताया जाएगा, पहले जो पढ़ा रहे हैं वो पढ़ो आप, ठीक है, अभी सब आएगा अभी।
कि दोनों डायरेक्शन में देंगे, एक डायरेक्शन में देंगे, सब मालूम चलेगा, पहले पढ़ो। Permissible concrete stresses in newton per mm square. तो वैसे तो हम लोग डायरेक्ट टेंशन में डायरेक्ट टेंशन नहीं आने देते कंक्रीट के अंदर, बट यहाँ पर डायरेक्ट टेंशन को कंसीडर करना पड़ेगा बिकॉज हुप टेंशन आती है। क्या आती है? हुप टेंशन, ठीक है, वो डायरेक्ट टेंशन ही होती है। दूसरा है टेंशन ड्यू टू बेंडिंग। तो यहाँ पर एम ट्वेंटी फाइव के लिए देखिए डायरेक्ट टेंशन में परमिसिबल 1.3 है और बेंडिंग की वजह से 1.8 है। एम थर्टी में ये 1.5 है, ये 2 है। एम थर्टी फाइव में 1.6, 2.2, एम फोर्टी में 1.8, 2.4, एम फोर्टी फाइव में 2.0, 2.6, एम फिफ्टी में 2.1, 2.8। अब पूरी टेबल तो आप याद कर नहीं सकते, तो कम से कम आपको एम ट्वेंटी फाइव और एम थर्टी ये डेटा याद हो। अगर एम पच्चीस का डेटा याद है तो दोनों तरफ आप पॉइंट टू ऐड कर दो, ये वन पॉइंट फाइव हो जाएगा और ये टू पॉइंट जीरो हो जाएगा, ये टू पॉइंट जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर एम ट्वेंटी की वैल्यूज़ गिवन नहीं है, लेकिन एग्जाम में एम एम ट्वेंटी की वैल्यूज़ भी जो है वो पूछी हुई हैं, एम ट्वेंटी के लिए भी वैल्यूज़ पूछी गई हैं क्वेश्चंस में, ठीक है। तो मैं आपको एम ट्वेंटी की वैल्यूज़ भी बता देता हूँ। एम ट्वेंटी की वैल्यूज़ कोड ने क्या किया हुआ है कि टेबल में नहीं दी है, पैराग्राफ की फॉर्म में दी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है the permissible tensile stress for M twenty and M twenty five concrete being, क्या एम ट्वेंटी के लिए पॉइंट टू कम कर दें, नहीं यहाँ पर दी हुई है the permissible tensile stress for M twenty and M twenty, तो one point two and one point three, point one कम कर रहे हैं। कितना कम कर रहे हैं? पॉइंट वन, वन पॉइंट थ्री से वन पॉइंट टू और वन पॉइंट एट से वन पॉइंट सेवन। तो एम ट्वेंटी के लिए जो वैल्यूज हैं वो वन पॉइंट टू डायरेक्ट टेंशन में and one point seven bending tension में, बेंडिंग टेंशन में, ठीक है। ये वैल्यूज है, ये एग्जाम में पूछी गई है, ठीक है भाई। देन आपके पास permissible stress in compression, compression and bond में, तो बेंडिंग कंप्रेशन, डायरेक्ट कंप्रेशन, तो एम ट्वेंटी फाइव में value eight point five, six point zero, M thirty के लिए टेन एंड एट पॉइंट zero, bond में पॉइंट नाइन, वन पॉइंट जीरो। तो बेसिकली टेबल है, यहाँ से आपको सारी वैल्यूज मिल जाएंगी। हालांकि सिग्मा सीवीसी ये आपको मालूम है, इसमें तो आप फैक्टर, फैक्टर ऑफ सेफ्टी 3 का लगा दोगे तो उससे भी आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। तो यहाँ आप 3 का फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगा देंगे, 4 का, तो ये तो वही टेबल है जो हमने ऑलरेडी आरसीसी में पहले पढ़ रखी है, ठीक है, पहले हमने पढ़ रखा है डब्ल्यूएसएम में, तो ये वही टेबल है, नई चीज़ नहीं है। इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो तीन अट्ठे चौबीस, ऑलमोस्ट 10 आएगा, और 4 से डिवाइड करेंगे तो चार छंग चौबीस ही हो जाएगा। 3 से डिवाइड करेंगे तो 30 का 1/3 10 हो जाएगा और आठ चौक बत्तीस, ये 8 के आसपास आ जाएगा, ठीक है, तो इससे हो जाएगा। देन इसी तरीके से परमिसिबल शियर स्ट्रेसेस, तो हम लोग डिज़ाइन फॉर शियर के लिए ये टेबल पढ़ते ही हैं, पीटी और इधर ग्रेड ऑफ कंक्रीट, तो पीटी और ग्रेड ऑफ कंक्रीट के बेसिस पर परमिसिबल शियर स्ट्रेसेस होती हैं, तो इनको भी आपने अलग से टेंशन नहीं लेनी है। अब जो टेंशन लेनी है वो है रीइंफोर्समेंट की बात, परमिसिबल स्ट्रेसेस इन स्टील और रीइंफोर्समेंट फॉर स्ट्रेंथ। तो अब जो आपका लेटेस्ट कोड है उसने क्या कर रखा है कि tensile stress in members under direct tension, bending and shear. Direct tension हो, बेंडिंग हो या शियर हो, सबके लिए अगर आपका प्लेन माइल्ड स्टील बार्स हैं तो 115 लेंगे, और अगर हाई स्ट्रेंथ डिफॉर्म बार्स हैं तो 130 लेकर चलेंगे। और compressive stress in column subjected to direct load then 125 and 140, आप ये स्ट्रेसेस लेकर चलेंगे, ठीक है। ये सब आपका कहाँ दिया हुआ है, ये आपका आईएस कोड है I S double three seven zero part two. तो ये आपकी टेबल दी हुई है I S double three seven zero part two, ठीक है, 2009 में पेज नंबर 3 पर ही टेबल है, बहुत छोटा सा कोड है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैल्यूज है। बट जो पुराना कोड था आपका, जो पुराना कोड था उसमें वैल्यूज कुछ और थी। ये आपका कोड है I S double three seven zero nineteen sixty five. इस कोड के according tensile stress in member under direct tension, तो माइल्ड स्टील के लिए 1150 था और एच बाई एच डी के लिए 1500 था। अब ये था किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, तो 150 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगा। तो इसमें कुछ जगह पर जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वहाँ पर 150 का ऑप्शन होगा, 130 और 140 ऑप्शन में नहीं होगा, तो आपको 150 पे टिक लगाना, मतलब वो पुराने कोड के अकॉर्डिंग पूछा गया, ठीक है, पुराने कोड के अकॉर्डिंग पूछा गया। इसी तरह से tensile stress in members in bending, यहाँ पर है on liquid retaining face of members यहाँ पर 1150, यहाँ पर 1500। जिस साइड में लिक्विड भरा हुआ है उस साइड की बात हो रही है, मतलब inner surface. On face away from liquid for members less than 225 mm, member की थिकनेस 225 एमएम से कम है और बाहर वाली सरफेस, तो ये 1150 ये 1500 ही रहेगी। लेकिन अगर 225 एमएम से ज़्यादा थिकनेस है, on face away from liquid for members 225 mm more in thickness, then ये परमिसिबल स्ट्रेसेस बढ़ा दी गई हैं। 1500 की जगह 1900 कर दी एच बाई एस डी में, और 1150 की जगह 1250 कर दी माइल्ड स्टील में, माइल्ड स्टील में, ठीक है। तो ये ओल्ड कोड के अकॉर्डिंग। बाकी जब मैं अभी क्वेश्चंस कराऊंगा तो आपको मालूम चल ही जाएगा कि किस किस तरह के क्वेश्चंस हमसे एग्जाम में पूछे गए। ठीक है भाई, चलिए इसी के साथ फिर फटाफट कुछ क्वेश्चंस किए जाएं जितना पढ़ा, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन इसी पर पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, फटाफट बना दीजिए। The permissible concrete stress in direct tension of M20 in calculation relating to resistance to cracking as per IS 3370 1965 part 2। हाँ जी, तो M20 के लिए हमने क्या पढ़ा था? हाँ जी, क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा 1.2 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर था, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास 12 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है आलोक, इसका मतलब बेटा आपको हुप टेंशन सही से विजुलाइज नहीं हुआ, आपको हुप टेंशन सही से विजुलाइज नहीं हुआ इसका मतलब, ठीक है। तो 1.2 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर मतलब 12 KG per centimetre square. Next question, considering the concept of durability of water tanks, the minimum grade of concrete shall be. Durability consideration को ध्यान में रखते हुए कंक्रीट का मिनिमम ग्रेड क्या यूज करेंगे? तो IS code ने फिक्स कर रखा है कि मिनिमम ग्रेड आपको एम थर्टी लेके चलना है। एम थर्टी जो है ये आपका सीवियर कंडीशन के अकॉर्डिंग है। सीवियर, सीवियर में क्या है, expose to severe rain, water tank बाहर होते हैं तो बारिश कैसे भी होगी हमेशा एक्सपोज रहेंगे। ऑल्टरनेटिंग वेटिंग एंड ड्राई, भाई कभी बारिश होगी तो टैंक भीग जाएगा, कभी सूख जाएगा, उस तरीके से, ठीक है। हालांकि कॉन्टिन्यूसली अंडर वाटर तो नहीं होता, लेकिन अंदर वाली सरफेस जो है वाटर के कांटेक्ट में होती है, उसमें मॉडरेट कंडीशन भी है, बट मेन आप सीवियर कंडीशन में इसको मानकर चलोगे। तो कंक्रीट के बारे में आपके कोड ने कुछ ये बातें कह रखी है, इनको पढ़ लेते हैं। Provisions given in IS 456 and IS 1343 for concrete shall apply for RCC concrete and pre-stressed members. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है। The cement content not including fly ash and ground granulated blast furnace slag in excess of 400 kg per meter cube should not be used unless special consideration has been given. तो श्रिंकेज को ध्यान में रखते हुए 400 kg पर मीटर क्यूब से ज़्यादा का 400 kg पर मीटर क्यूब से ज़्यादा आपने सीमेंट यूज नहीं करना, ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। Due to the increase risk of cracking due to drying shrinkage in thin sections, इससे ज़्यादा सीमेंट यूज करोगे तो श्रिंकेज क्रैक्स पड़ने हैं। ड्यूरेबिलिटी में, ठीक है, तो यहाँ पर ये कंडीशन आपके पास, अगर प्लेन कंक्रीट है then minimum cement content 250, maximum free water cement ratio 0.5 and minimum grade M20। लेकिन आरसीसी कंक्रीट के लिए मिनिमम सीमेंट कंटेंट 320, मैक्सिमम 400 हो गया, maximum free water cement ratio 0.4 है और मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना दिया हुआ है M30। अगर प्री स्ट्रेस्ड कंक्रीट है then minimum cement content 360 है, वाटर सीमेंट रेशियो 0.4 है और ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना है M40। तो प्लेन कंक्रीट से आरसीसी, आरसीसी से प्री स्ट्रेस, तो 20 30 40 जा रहा है। सीमेंट रेशियो 0.5 से 0.45, 0.45 से 0.4, 0.5, 0.5 कम हो रहा है, ग्रेड बढ़ रहा है 10 10 और ये 0.5 0.5 कम हो रहा है। मिनिमम सीमेंट कंटेंट बढ़ रहा है 250 से 320 और 320 से 360 हो गया, ठीक है। तो ये आपके इस टेबल से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आरसीसी का मिनिमम सीमेंट कंटेंट पूछ लेगा, फ्री वाटर सीमेंट रेशियो पूछ लेगा। क्वेश्चंस के थ्रू याद होगा बेटा, क्वेश्चंस के थ्रू याद होगा। और देखो सिंपल सी बात है यार, ठीक है, सिंपल सी बात है कि जो डेटा अगर है याद करने का तो सबके लिए, आपके अकेले के लिए तो है नहीं, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आप ये टेबल याद नहीं कर सकते तो आपका कॉम्पिटिटर भी याद नहीं कर सकता, और आपको लगता है कि आपका कॉम्पिटिटर याद कर लेगा तो आपको भी याद करना पड़ेगा। मेरा काम यहाँ पर यह है कि मैंने आपको रिसोर्स प्रोवाइड कर दिया, और कभी भी पता है टेक्निकल सब्जेक्ट को याद करने की जरूरत नहीं होती।
आपसे जितना बार हो सके, आपसे जितना बार हो सके आप उसको रिवाइज कर लो, आप उसे क्या कर लो, बार बार पढ़ लो। कम से कम अगली बार अगर आप कोई टेस्ट सीरीज दे रहे हो, किसी बुक में क्वेश्चन कर रहे हो और आपको क्वेश्चन दिख गया तो आपको रहेगा कि यार हाँ ऐसा हमने अपने नोट्स में कहीं पर पढ़ा है, आप उसके आंसर को क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो। कम से कम वो दिक्कत नहीं आएगी ना। जैसे अभी हम लोग यूथ के क्वेश्चंस कर रहे हैं qrp में, तो बार बार दिक्कत आती है कि यार इसका क्वेश्चन पता नहीं सही है या नहीं है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग कवर सारी चीजें करते हुए चल रहे हैं, याद रखने की टेंशन आपने नहीं लेनी, ठीक, नहीं लेनी, ठीक। हाँ बिल्कुल यही कह सकते हो आप। इसके बाद में यहाँ पर आगे ये कह रहा है for small capacity tanks up to 50 metre cube, 50 metre cube तक की कैपेसिटी के जो टैंक हैं, जहां पर आप एम थर्टी ग्रेड कंक्रीट तैयार करना अगर डिफिकल्ट होगा तो वहां आप एम ट्वेंटी फाइव भी ले सकते हो। This exception shall not apply in coastal area, लेकिन टैंक जो है वो कोस्टल एरिया में नहीं होना चाहिए। तो आप देख रहे हैं 50 मीटर क्यूब की कैपेसिटी तक के लिए आप एम ट्वेंटी फाइव यूज कर सकते हो। इसीलिए जो टेबल आपकी स्टार्ट हो रही है वो कहाँ से हो रही है, एम ट्वेंटी फाइव से स्टार्ट हो रही है। टेबल कहाँ से स्टार्ट हो रही है, एम ट्वेंटी फाइव से स्टार्ट हो रही है। अगला question, this circular the circular ring beam to resist thrust from top dome in Intze tank is design for. तो रिंग बीम क्या होगी, ये आपकी प्लान में कर्व्ड बीम होगी इस तरह से, प्लान में इस तरह से कर्व्ड बीम होगी, बट इसका जो क्रॉस सेक्शन होगा बन नहीं पा रहा, ऐसे नहीं बनाना चाहिए, ऐसे ही बनाए।
समझ जाएंगे आप, ठीक है। ऊपर से देखने पे आपको एक सर्कुलर बीम दिखाई देगी जिसके ऊपर टॉप, टॉप जो डोम है वो आके टिकेगा, ठीक है। तो इसके अंदर भी क्या आती है, हुप टेंशन। क्या आएगी, हुप टेंशन। तो ring beam supporting the dome, the ring beam is necessary to resist the horizontal component of the thrust of the dome. The ring beam will be design for the hoop tension induced. इसको आप एक और तरीके से भी समझ सकते हो, इसको आप एक और तरीके से भी समझ सकते हो। आपको आर्च याद है? देखो जो डोम होती है वो थ्री डी होती है, डोम जो होती है वो थ्री डी होती है, आर्च जो होती है वो टू डी होती है। तो आपको याद आ रहा है कि यहाँ पर जब लोड आता था तो इस लोड की वजह से हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट प्रोड्यूस होती थी, ठीक है। यहाँ पर फोर्स बाहर की ओर लगता था और ये सपोर्ट बदले में थ्रस्ट कहाँ, रिएक्शन कहाँ लगाती थी, अंदर की ओर। रिएक्शन कहाँ लगाती थी, अंदर की ओर। तो ये जो सपोर्ट्स होती हैं, ये जो सपोर्ट्स होती हैं, इन सपोर्ट्स पर जो थ्रस्ट लगती है वो कहाँ की ओर लगती है, बाहर की ओर, बाहर की ओर। बदले में ये रिएक्शन कहाँ लगाती हैं, अंदर की ओर। तो ये समझ लो कि जो टू डी में जो काम इन सपोर्ट्स का होता है वही काम थ्री डी में डोम को संभालने के लिए क्या करती है, हर पॉइंट पर ये जो आपकी रिंग बीम होगी वो एक तरह की सपोर्ट होगी जिस पर बाहर की ओर, यहाँ पर इधर, यहाँ पर इस डायरेक्शन में, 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 ठीक है। तो इससे क्या होगा, इसके अंदर आपका एक हुप स्ट्रेस जो है वो प्रोड्यूस होगी, ठीक है। तो हुप टेंशन, हुप टेंशन, ठीक। यहाँ पर ये रिंग बीम है और इसके ऊपर ये डोम है। तो आप देखो ना, यहाँ पर अगर मैं देखूं तो ये बेसिकली क्या है, एक आर्च की तरह बन गई। तो यहाँ पर ये इसी तरीके से इसके यहाँ पर होगा तो प्लेन के बाहर प्लेन के अंदर, इस तरीके से कर समझ सकते हैं। हाँ, मतलब कि आर्च को क्राउन से 360 डिग्री पर रोटेट करा दो, बिल्कुल सही बात। अगला question, as per I S 456 2000 the minimum grade of concrete shall not be less than the following in structural reinforced concrete work in concrete water tank.
गुंबद, गुंबद, गुंबद तो देखे है ना सभी ने। हाँ जी, तो अगेन इसका आंसर भी क्या रहेगा, यूपीपीएससी एई में पूछा गया 2007 में, M thirty, minimum grade M thirty. फिर से सेम टाइप का सवाल एमपीपीएससी में पूछा गया, as per the Indian standard I S double three seven zero two thousand nine the minimum grade of concrete to be used in liquid retaining structure. तो लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर में मिनिमम ग्रेड क्या हो जाएगा, अगेन एम थर्टी हो जाएगा, एम थर्टी। अगला question, the permissible bending tensile stress in concrete for vertical wall of an RC water tank made of M25 concrete is. हाँ जी, अब M25 concrete के लिए परमिसिबल बेंडिंग टेंसाइल स्ट्रेस पूछी है, तो M20 के लिए हमने कितना पढ़ा था, 1.2, 1.7, M25 के लिए 1.3, 1.8 और M30 के लिए 1.5 और ये वैल्यू 2.0। ठीक है, तो M20 का याद रख लो, तो पहले 0.1, 0.1 बढ़ाओ, फिर M30 के लिए 0.2, 0.2 बढ़ाओ। रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया यार, ये तो, ये तो रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया। ठीक है, अब इससे याद हो जाएगा। तो M25 के लिए 1.3, 1.8, ठीक है, M25 के लिए तो 1.8 यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो गया, डी हो गया। M25 का पूछा है ना, तो डी आंसर हो गया। Next question, the allowable bending tension in M30 concrete of RCC water tank in water retaining portion. अब M30 में बेंडिंग टेंशन पूछा है, तो अगेन वही M20, M25, M30, 1.2 से गए 1.3, 1.3 से 1.5, ये आपका कितना था 1.7, 1.8 और 2.0। तो आंसर कितना हो जाएगा M30 के लिए 2.0। ये भी यूपीपीएससी में पूछा हुआ है, यूपीपीएससी में पूछा हुआ है। ठीक है, इतनी बार क्वेश्चन कर लो कि क्वेश्चन से याद हो जाएगा।
अगला question, in case of designing a water tank with LSM limit state method to control the cracking, the maximum stress in H by S D steel bar should not exceed. हाँ जी, LSM method के according H by S D bar में मैक्सिमम स्ट्रेस कितनी है? तो यहाँ पर क्या बताया था, लेटेस्ट कोड के अकॉर्डिंग 130, 130, पुराने कोड के अकॉर्डिंग होता तो 150। ठीक है, तो भैया एच बाई एस डी में आ गया आपका 130। अगला question, the allowable tension stress due to bending for M twenty concrete in RCC water tank. ठीक है, एम ट्वेंटी ग्रेड कंक्रीट है और टेंशन ड्यू टू बेंडिंग है, टेंशन ड्यू टू बेंडिंग है, तो 1.2 एंड 1.7, तो आंसर क्या हो जाएगा 1.7। The applicable IS code for RCC liquid retaining structure is, RCC liquid retaining structure के लिए कौन सा कोड यूज करते हैं, कौन सा कोड यूज करते हैं? IS double three seven zero use करते हैं। Next question, now if a circular water tank resting on the ground has 275 mm thickness, then for M25 grade concrete and Fe 415 steel, the minimum percentage of area of steel AST provided is. अब देखो क्या है आपका Fe 415 स्टील है H बाई एस डी और मिनिमम परसेंटेज ऑफ एरिया तो 0.35% यूज करते थे हम लोग नए कोड के अकॉर्डिंग, तो 0.35% ऑप्शन में नहीं है, और 0.24% अगर यूज करेंगे तो उसके लिए डायमेंशन मालूम होनी चाहिए, है ना। 15 मीटर की कंडीशन थी वहां पर कि कोई भी डायमेंशन 15 मीटर से ज्यादा की ना हो।
एच बाई एस टी के लिए zero point three five percent और टैंक की डायमेंशन पंद्रह मीटर से ज़्यादा ना हो ten zero point two four percent. ठीक है, तो फिर यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पर क्या किया जाएगा, नहीं पॉइंट टू फोर ऐसे नहीं लगाएंगे बालक, मैं बताऊंगा कैसे करेंगे। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे और इसमें क्या प्रोविज़न लगेगा कोड का। हालांकि मैं आपको रेडीमेड फॉर्मूला दे दूंगा, आप उससे करेंगे तो हो जाएगा। ये पुराने कोड के अकॉर्डिंग है, I S double three seven zero sixty five के अकॉर्डिंग। यहाँ पे कोड क्या कहता है, मिनिमम रीइंफोर्समेंट के बारे में। आ, काफ़ी छोटा छोटा है, पता नहीं आपको दिखेगा नहीं दिखेगा यहाँ पर लिखा हुआ, बट मैं बता देता हूँ। तो मैं पढ़ रहा हूँ, पहले सुन लीजिएगा, फिर मैं फॉर्मूले की टर्म में बता दूंगा। हाँ, इंटरपोलेशन के थ्रू करेंगे, बिल्कुल सही Mitesh. The minimum reinforcement in walls, floors and roofs in each of two directions. तो भैया पहले तो उसको जवाब मिल गया, कौन पूछा था कि सर एक डायरेक्शन में देंगे या दो डायरेक्शन में, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, हॉरिजॉन्टल आपको बताया था हुप के लिए और वर्टिकल आपको वैसे प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो two direction, the minimum reinforcement in walls, floors and roofs in each of two direction at right angles shall have an area of कितना, zero point three percent of the concrete section in that direction. ठीक है, तो कंक्रीट सेक्शन का zero point three percent for sections up to hundred M M thick. तो सेक्शन अगर सौ एम एम थिक है, सेक्शन की थिकनेस अगर हंड्रेड एम एम तक है तो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट तक आप रीइंफोर्समेंट देंगे।
उसके आगे क्या रहा है, for sections of thickness greater than 100 mm and less than 450 mm, the minimum reinforcement in each of the two direction shall be linearly reduced, shall be linearly reduced from 0.3% for 100 mm thick section to 0.2% for 450 mm section. यानी कि ये वैल्यू अगर यहाँ पर 0.3% है तो 450 mm के लिए इसको आपने क्या करना है, लीनियरली घटाना है इस तरीके से, और ये वैल्यू रहेगी 0.2%, 0.2%, ठीक है। यहाँ तो इसका मतलब अगर बीच में कोई थिकनेस आपको टी दी हुई है तो इस टी थिकनेस के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो अब लगेगा आपका इंटरपोलेशन। इंटरपोलेशन लेकिन रुक जाइएगा अभी, पहले इसमें थोड़ा सा और पढ़ लें कि माइल्ड स्टील और एच बाई एस डी का तो कोई चक्कर नहीं है इसमें। Now for sections of thickness greater than 450 mm, minimum reinforcement in each of the two directions shall be kept at 0.2%. आगे कह रहा है in concrete section of thickness 225 mm or greater, two layers of reinforcement shall be placed one near each face of the section to make up the minimum reinforcement. ठीक है, ओके। आगे कह रहा है the minimum reinforcement specified may be decreased by 20% in case of H by S D. तो 20% डिक्रीज कर देना है, यानी कि इन वैल्यू को क्या करना है, 0.8 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये किसके लिए है आपके पास, ये है फॉर माइल्ड स्टील। ये किसके लिए है, फॉर माइल्ड स्टील। तो एच बाई एस डी के लिए क्या कर देंगे, इनको 20% से डिक्रीज कर देंगे, तो इसका मतलब ये 80% बचा, तो आठ या चौबीस, तो ये रहेगा 0.24%, और ये कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, तो 0.16%, 0.16% ये हो जाएगा, ठीक है।
अब हम इस क्वेश्चन को करते हैं, अब हम इस क्वेश्चन को करते हैं। तो देखो एच बाई एस डी है, तो एच बाई एस डी के लिए हम लोग क्या करेंगे कि ये पहले नंबर लाइन प्लॉट कर लेना, हमेशा बड़ा आसान रहता है इसको करना। नंबर लाइन प्लॉट कर लो तो 100 एम एम पर वैल्यू कितनी है 0.24 और 450 पर वैल्यू कितनी है 0.16, 0.16, ठीक है। अब हमें चाहिए कितनी थिकनेस पर, 275 पर, 275 पर ये वैल्यू मान लेता हूँ x। तो इंटरपोलेशन का तरीका होता है y2 two minus y one upon x two minus x one is equals to y minus y one upon x minus x one. तो हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे x minus zero point two four, interpolation करने के लिए क्या करेंगे, x minus zero point two four upon two hundred seventy five minus hundred is equals to, फिर हम लोग लिखेंगे zero point one six minus zero point two four upon four hundred fifty minus hundred, और यहाँ से आप x की वैल्यू निकालोगे। याद रखना इसमें से इसको माइनस करेंगे upon this minus this, then इसमें से इसको माइनस करेंगे अपॉन इसमें से इसको माइनस करेंगे, ठीक है। अब ये छोटी वैल्यू है और ये बड़ी वैल्यू है तो वो अपने आप माइनस साइन आएगा क्योंकि वैल्यू डिक्रीज कर रही है। यहाँ से x की वैल्यू सॉल्व करके बताओ कितनी आ रही है, रहेगा point one six minus point two four divided by three hundred fifty multiply by one seventy five और प्लस पॉइंट टू फोर, तो ये वैल्यू आएगी zero point two, zero point two percent. Answer क्या होगा इसका, सी होगा आंसर। अब दोनों तरफ का स्लोप बराबर ले लेते हैं, बिल्कुल वही बात है। इस बड़े ट्रायंगल में और इस छोटे ट्रायंगल में, यहाँ से जब मैं ट्रायंगल बनाऊंगा तो ये छोटा ट्रायंगल और ये जो बड़ा ट्रायंगल है इनके स्लोप को ही बराबर करते हैं। It is nothing but equation of straight line, ठीक है। बुक में इसका सोल्यूशन गलत दिया हुआ है, बुक में क्या कर रखा है इसको, आ, इसका 0.25 निकाल रखा है, तो 0.25 तो ऑप्शन में ही नहीं है, 0.25 ऑप्शन में ही नहीं है, तो इन्होंने क्या कर लिया 0.2 लेके कर दिया, जबकि ये माइल्ड स्टील के लिए होता है, हमें किसके लिए करना है, एच वाई एस डी के लिए करना है। किसके लिए करना है, एच वाई एस डी के लिए करना है।
ठीक है, तो उसको मत कीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए, इसके लिए आपके पास ये डायरेक्ट फॉर्मूले भी बना रखे हैं। इस टेबल में आप देखोगे तो mild steel H by S D, ठीक है। सो कंक्रीट मेंबर अगर थिकनेस 100 एम एम से कम है तो यहाँ पर 0.3 लेंगे, यहाँ 0.24 लेंगे। अगर थिकनेस 450 से ज़्यादा है तो माइल्ड स्टील में 0.2 लेंगे और यहाँ 0.16 लेंगे। और अगर थिकनेस जो है वो 100 एम एम से ज़्यादा है और 450 से कम है तो यहाँ पर ये फॉर्मूला लग जाएगा और यहाँ पर ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला कुछ और नहीं है, इंटरपोलेशन के बाद ही दिया हुआ है। आप चाहोगे तो सीधे बस यहाँ पर थिकनेस की वैल्यू रखोगे और आंसर आ जाएगा, जैसे हमने यहाँ पर लगा दिया 0.24 माइनस 275 माइनस 100 अपॉन 350 इंटू 0.08 किया तो 0.2 आ गया। बट फॉर्मूला कौन याद रखेगा, तो इंटरपोलेशन करो आंसर पाओ, इंटरपोलेशन करो आंसर पाओ, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत हो तो बताइए, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। तो सबसे बढ़िया सारी वैल्यूज भी आपने याद नहीं रखनी, सारी वैल्यूज भी आपने याद नहीं रखनी, केवल ये माइल्ड स्टील के लिए याद रख लो, ये 0.3, ये 0.2, 100 एम एम पर 0.3, 450 पे 0.2। एच बाई एस डी के लिए 80% इनको कम कर देंगे आप, मतलब 20% कम कर देंगे तो इनका 80%, इनका 80%, इसको 0.8 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको 0.8 से मल्टीप्लाई कर दो, ये 0.24 हो जाएगा, ये 0.16 हो जाएगा, ठीक है। बाकी इंटरपोलेशन आप लोग जानते हैं, आपको डिजाइन फॉर शियर में भी बताया गया है, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, next question, a reinforced a reinforced concrete cantilever porch has thickness T, the main reinforcement steel will be placed. तो कैंटिलीवर पोर्च में टेंशन आएगी कहाँ, टॉप में, ये तो सबको पता है, close to the top surface. अगला question, for sections up to a thickness of 100 mm the minimum area of mild steel reinforcement to be provided in walls. For sections up to a thickness of 100 mm the minimum area of mild steel reinforcement, तो 100 mm तक माइल्ड स्टील में कितना प्रोवाइड करेंगे, 0.3% ऑफ द क्रॉस सेक्शन।
ठीक है। So minimum reinforcement to minimize cracking due to shrinkage in temperature, thickness up to 100 mm के लिए 0.3 और थिकनेस साढ़े चार सौ ज़्यादा के लिए 0.2, और बीच में आपने क्या करना है, इंटरपोलेशन करना है, इंटरपोलेशन करना है, ठीक है। Next question, minimum percentage of steel reinforcement of H by SD bars in walls, slabs and roofs of water retaining concrete structure as specified by Indian standard. H by SD के लिए minimum reinforcement, H by SD के लिए मिनिमम रीइंफोर्समेंट। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं मालूम है, थिकनेस 100 है या साढ़े चार सौ से ज़्यादा है, ठीक है, या कुछ अदर इंफॉर्मेशन नहीं है। अब ऐसे केस में आपको मालूम है कि 0.35% था और उसको भी घटाकर सर्टेन केसेस में 0.24 पर ले जा सकते हैं, तो एब्सोल्यूट मिनिमम आपका कितना हो जाएगा, 0.24 हो जाएगा। अब इस वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग तो 0.35% था, बट घटा के इसको कितना ले आ सकते हैं, 0.24% ले आ सकते हैं, ठीक है। तो टोटल आपके ये एग्जाम में आपके कॉमन सेंस पर डिपेंड करेगा कि आप किस तरीके से, ठीक है, आंसर करेंगे। हाँ, लेस देन 15 मीटर वाला कॉन्सेप्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है design of circular tank with flexible joint between base slab and wall, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है कि ये जैसे हमारे पास ये गमला है, ठीक है, तो ये सिलिंड्रिकल, ये सिलिंड्रिकल टैंक हो गया और ये बेस स्लैब हो गई, ठीक है। तो हमने इसको यहाँ बेस स्लैब पे रख दिया, तो अभी इनके बीच में जो जॉइंट बनना है, मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, कुछ फिलर भर दूंगा, ठीक है। तो इनके बीच का जो जॉइंट है वो क्या है, फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल में क्या होता है कि जो सेकेंडरी स्ट्रेसेस हैं वो प्रोड्यूस नहीं होती, डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर बनता है। जैसे आपको मालूम है सिंपली सपोर्टेड बीम हम लोग बनाते हैं तो उसमें क्या होता है कि थर्मल मूवमेंट फ्री रहता है, क्योंकि तो थर्मल स्ट्रेसेस वगैरह प्रोड्यूस नहीं होती, ठीक है। तो दो तरीके से डिजाइन करते हैं, एक तो हमारा जो बेस स्लैब है, तो चार तो जो सिलिंड्रिकल वॉल है, ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग, तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग।
तो ये जो सिलिंड्रिकल वॉल है उसी का प्रोजेक्शन है, ठीक है, ये ये टैंक के सिलिंड्रिकल वॉल है। तो ये यहाँ पर रिजिड कनेक्शन भी हो सकता है, फ्लेक्सिबल भी। तो हमने यहाँ पर क्या दिया हुआ है, फ्लेक्सिबल दिया हुआ है, ठीक है, फ्लेक्सिबल। और यहाँ पर आप कुछ लीक प्रूफ मटेरियल जो है वो भर देंगे। तो इनका डिज़ाइन बड़ा सिंपल इजी होता है कि इसको हम लोग किसके लिए डिज़ाइन करेंगे, हुप टेंशन के लिए। हुप टेंशन में ऑलरेडी मैंने आपको प्रूफ करके बता दिया, टी बराबर पी डी अपॉन टू हो जाएगा वन मीटर हाइट के लिए, वन मीटर हाइट के लिए। अब यहाँ पर जो हुप स्ट्रेस है वो बेसिकली क्या है, एक्सियल टेंशन है। तो यहाँ पर दो एजम्पशन आपको मैंने स्टार्टिंग में बताए थे। पहला, entire tension is taken by steel only, जितनी भी टेंशन आएगी उसे कौन कैरी करेगा सेक्शन में, स्टील कैरी करेगा। तो tension force is equals to area of steel into stress of steel, area of steel into stress of steel. तो यहाँ से आप एरिया ऑफ स्टील क्या कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ से क्या कर लेंगे, एरिया ऑफ स्टील कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद आप इसे मिनिमम स्टील के लिए चेक कर लेंगे कि मिनिमम से ज़्यादा होना चाहिए, मिनिमम से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और फिर आप डायमेंशन देख लेंगे कि 225 तक है आपका तो इसे आप एक फेस से प्रोवाइड कर दोगे, उससे ज़्यादा है तो अंदर बाहर दोनों फेसेस पे प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। इस तरह से आपके पास ये मिनिमम आपका ए एस टी आ गया। दूसरा यहाँ पर क्या कहा था कि जो टेंसाइल स्ट्रेस है कंक्रीट के अंदर, it should not be more than sigma C T. Sigma C T क्या है, direct tensile strength of concrete, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा होगी तो कंक्रीट के अंदर क्या पड़ जाएंगे, क्रैक्स पड़ जाएंगे। तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो ये वैसे ही अपने आप सेटिस्फाई हो जाएगी, क्योंकि सारा का सारा टेंशन कौन ले रहा है, स्टील। कंक्रीट तो वहां पर क्या है, एक्स्ट्रा। बट फिर भी इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो कंक्रीट के अंदर जो स्ट्रेस आएगी वो कैसे आएगी, तो देखो हमारा, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ध्यान से, तो यहाँ पर हम इसे क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे। अब ट्रांसफॉर्मेशन का तरीका आपको बता रहे हैं, क्योंकि कंक्रीट को हमने अनक्रैक्ड माना होता है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक तो ये ग्रॉस एरिया लेंगे। अब ग्रॉस एरिया में जहां जहां पर स्टील था वहां कंक्रीट तो है नहीं, तो यहाँ पर कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, एम माइनस वन का कॉन्सेप्ट लगेगा। कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, एम माइनस वन का कॉन्सेप्ट लगेगा।
तो total tension force upon total area, तो टोटल एरिया क्या हो जाएगा, ये ग्रॉस एरिया, ये वाला टोटल एरिया और plus M minus one A S T, plus M minus one A S T, ठीक है। तो फोर्स अपॉन टोटल एरिया जो इक्विवेलेंट सेक्शन हो जाएगा उसका एरिया हो जाएगा gross area, gross area of section जो कितना हो जाएगा टी इंटू वन। अगर ये थिकनेस, अगर थिकनेस टी ले लेंगे और इसको वन ले लेंगे तो ग्रॉस एरिया क्या हो जाएगा, टी इंटू वन हो जाएगा और M minus one A S T, यहाँ से ये कंडीशन लगा देंगे, बस हो गया, ठीक है, ये हो जाएगा। नेक्स्ट आपका circular tank with rigid joint between base slab and wall. तो ऐसे केस में क्या है, यहाँ पर जब फिक्सिटी आएगी, ठीक है, तो ये फिर एक कैंटिलीवर की तरह बिहेव करने लगता है। तो ऐसे केस में हम लोग क्या करते हैं कि जो इसका जो अपर पोर्शन होता है वॉल का, उसको हुप टेंशन के लिए डिजाइन करते हैं, और ये वाला जो सपोर्ट के पास वाला जो एरिया होता है इसे कैंटिलीवर मानकर बेंडिंग मोमेंट और एक्सियल टेंशन दोनों के लिए डिजाइन किया जाता है, ठीक है। तो सपोर्ट के पास में यानी कि जो यहाँ पर जो बेस स्लैब के साथ जो कनेक्शन है उसे बेंडिंग मोमेंट और एक्सियल टेंशन दोनों के लिए डिजाइन करेंगे, और जो अपर वॉल वाला पोर्शन होगा उसे हम लोग हुप टेंशन के लिए डिजाइन करेंगे, ठीक है। इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं जानना है आपने, इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं जानना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन इस पे करते हैं हम लोग। The permissible stress for Fe four one five steel in tension used near water surface for water tank. अब यहाँ पर देखो 130 का ऑप्शन ही नहीं है Fe 415 के लिए, तो यहाँ पर कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, 150 वाला। और ये वैसे ही बहुत पुराना क्वेश्चन 1998 का, आप समझ जाएंगे। So tension in steel placed within 225 mm from water surface, plain mild steel है तो 100 और ये यहाँ पर 150। Tension in steel placed beyond 225 mm from water surface, यहाँ पर 120 ये 190, कंप्रेशन में ये 120 ये 190। तो आपको ये वाला जो IS code से बताया गया ये आ गया, ठीक है। इसके अलावा बस थोड़ा सा ये कुछ जॉइंट्स होते हैं, इन जॉइंट्स के केवल नाम जान लो, ठीक है। दो तरह के जॉइंट होंगे, मूवमेंट जॉइंट, मूवमेंट जॉइंट में आपका पहला आएगा कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट, दूसरा होगा एक्सपेंशन जॉइंट। नाम से मालूम चल रहा है कॉन्ट्रैक्शन एक्सपेंशन, थर्ड हो जाएगा स्लाइडिंग जॉइंट, और दूसरा होता है आपका कंस्ट्रक्शन जॉइंट। कंस्ट्रक्शन करते समय जब वर्क बीच में रोकना पड़ता है उसके बाद का जॉइंट, ठीक है। तो आपसे कभी जॉइंट के नाम पूछ ले इतना, ठीक है भाई। वाटर टैंक में जितना आपको बता दिया इतना जो है ये मोर देन इनफ है, फिलहाल जितना आपको बता दिया इतना मोर देन इनफ है। इसी से आपके सारे क्वेश्चन बन जाएंगे एग्जाम में आने वाले। बाकी मैं कुछ और क्वेश्चंस, एक आध क्वेश्चन लास्ट ईएससी वगैरह में आया था उसको मैं और आपको करवा दूंगा, या कभी qrp में एक साथ आपका रिटेनिंग वॉल और वाटर टैंक के कुछ क्वेश्चंस और करा दूंगा, ठीक है। इससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है।
ठीक है। चलिए, तो अब हमारा इसमें थोड़ा सा हम लोग देख लेंगे अब स्टेयर केस, स्टेयर केस को और देखकर उसके बाद आपका आरसीसी खत्म, then pre stressed, then pre stress. अब उसके वो एक दो क्वेश्चन आपके रह गए थे रिटेनिंग वॉल के, वो क्वेश्चन मैं फटाफट बता देता हूँ आपको। रिटेनिंग वॉल का एक क्वेश्चन ये देख लो आप जरा। In a counterfort retaining wall the main reinforcement is provided on the, the main reinforcement is provided on the bottom face in front counterfort, inclined face in front counterfort, bottom face in back counterfort, inclined face in back counterfort. अब प्लास्टिक एनालिसिस का एक लेक्चर बाकी है, एक लेक्चर बाकी है, मुझे याद है, चिंता मत कीजिए, सब करवाऊंगा, छूटेगा कुछ नहीं बेटा, छूटेगा कुछ नहीं। देखिए मान लीजिए ये रिटेनिंग वॉल है और काउंटर फोर्ट आपने यहाँ दिया हुआ है, ये आपकी क्या है रिटेनिंग वॉल, और ये क्या है काउंटर फोर्ट, ये क्या है काउंटर फोर्ट, ठीक है। तो देखो ये वाला जो फेस होता है, ये वाला जो फेस होता है इसे मैंने बोल दिया इंक्लाइन फेस, इसे मैंने क्या बोल दिया इंक्लाइन फेस, और इसे मैंने बोल दिया बॉटम फेस, इसे मैंने क्या बोल दिया बॉटम फेस। अब एक बात बताओ, जो हॉरिजॉन्टल प्रेशर लगेगा वो इस तरह से लगेगा, तो ऐसे केस में टेंशन कहाँ आएगी? ऐसे केस में टेंशन आएगी इंक्लाइन फेस पर। टेंशन कहाँ आएगी? इंक्लाइन फेस पर। तो आप जो रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करोगे वो कहाँ प्रोवाइड करोगे? यहाँ प्रोवाइड करोगे, ठीक है, यहाँ प्रोवाइड करोगे, या एक्चुअली बॉटम फेस इसे मत बोलो क्योंकि ये अपने आप में एक सॉलिड, पूरा सॉलिड प्रोफाइल होता है, इसको ऐसे बनाना गलत है, ये बेसिकली आपका इस तरह से होगा, इस तरह से होगा। तो इसमें तो आप यहाँ प्रोवाइड कर दोगे, राइट। तो इसका मतलब क्या हो गया, bottom face in front, incline face in front, bottom face in back, incline face. तो जो बैक काउंटर फोर्ट होगी उसमें कहाँ प्रोवाइड करोगे? इंक्लाइन फेस पर। उसमें कहाँ प्रोवाइड करोगे? इंक्लाइन फेस पर, ठीक है। अब जो फ्रंट काउंटर फोर्ट होंगे उसका क्या मतलब है?
अब देखो जो बैकफिल है वो पीछे की ओर है। भैया सब्जेक्टिव क्वेश्चंस अभी नहीं होंगे और ना कोई जरूरत है, ठीक है, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की कोई जरूरत नहीं है, ठीक, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की कोई जरूरत नहीं है। पंचवर्षीय योजना बनानी हो सिलेक्शन के तो आप उसके लिए कर सकते हैं, फिलहाल कोई जरूरत नहीं है। अननेसेसरी अपना टाइम खराब करोगे। जो मेन आरसीसी होता है उसकी एक अलग बात होती है कि आपने singly reinforce beam, doubly reinforce beam को समझना है, स्लैब को समझना है। यहाँ पर ये छुटपुट टॉपिक जिन पे वंस इन ए वाइल कोई एक आध क्वेश्चन आ गया, वो भी आपने इतने क्वेश्चन किए, क्या क्वेश्चन पूछा गया आपने भी देख लिया, ठीक है। पिल्लई एंड मेनन जैसी बुक आरसीसी की, उसमें वाटर टैंक का जिक्र तक नहीं है, वाटर टैंक डिजाइन का जिक्र तक नहीं है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों पर ज़्यादा समय मत खराब कीजिए, समय का सही से सदुपयोग कीजिए, ठीक है, तभी सिलेक्शन होगा, अदरवाइज नॉलेज नॉलेज खेलते रहेंगे, होगा कुछ नहीं। बाद में कभी टाइम परमिट करेगा, कोई मेंस वेंस का बैच होगा उसमें करवा दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखो ये फ्रंट, ये फ्रंट काउंटर फोर्ट है। अब देखो इसके पीछे बैकफिल है, तो अब यहाँ पर जब ये आगे की ओर, जब ये इस तरीके से टॉपल करने की कोशिश करेगी तो आप मुझे बताओ टेंशन कहाँ क्रिएट होगी? तो बेटा टेंशन यहाँ क्रिएट होगी, फ्रंट काउंटर फोर्ट में यहाँ टेंशन क्रिएट होगी। यहाँ पर क्या क्रिएट होगा? कंप्रेशन। यहाँ क्या क्रिएट होगा? कंप्रेशन। तो यहाँ कंप्रेशन होगा। अब इंक्लाइन फेस, फेस पर कंप्रेशन होगा और जो बॉटम फेस है वहां पर टेंशन, बॉटम फेस पर क्या होगा? टेंशन, बॉटम यहाँ टेंशन, यहाँ टेंशन, यहाँ टेंशन, ठीक है। तो वर्टिकल इनर साइड, तो ये क्या जाएगा? Bottom face in front counterfort. तो bottom face in front counterfort and incline face in back counterfort. तो आंसर क्या हो जाएगा? सी।
अच्छा, इसको एक और तरीका करने का, जब incline face in back counter fort हो गया तो फोर्थ और थर्ड एक साथ नहीं आ सकते। बैक काउंटर फोर्ट का ही इंक्लाइन फेस हो जाए और बैक का ये, तो थर्ड एंड फोर्थ एक साथ नहीं आ सकते, तो डी वैसे एलिमिनेट हो गया। उसी तरीके से bottom face in front counter fort and incline face in front counter fort, तो फर्स्ट और सेकंड एक साथ नहीं आ सकते भाई, इन दोनों में से पहले और दूसरे में से कोई एक ही होगा ना। इसी तरीके से तीसरे और चौथे में से कोई एक होगा, तो ये भी खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया। फिर incline face in front and bottom face in back, ठीक है। अब ये वाला यानी कि दूसरा तीसरा या पहला चौथा, इन दोनों में से किसी एक पर टिक, टिक करना था, तो आपको ये इंक्लाइन फेस वाला मालूम था पहले से, तो आप इसके हिसाब से भी सी पर टिक लगाते थे। एक क्वेश्चन तो आपका ये हो गया, और एक क्वेश्चन आपका ये था, the bending moment at the edges of a square L due to lateral pressure, ठीक है। इसका क्या बताया था आपको, एजेस के एजेस पर क्या हो जाएगा, नेगेटिव मोमेंट। नेगेटिव मोमेंट क्या बताया था, माइनस का P L square by twelve, P L square by twelve, ठीक है भाई। चलिए फिर थैंक यू। आप जो इसको मैं आपको पीडीएफ सेंड कर देता हूँ। बाकी मैं ये करूँगा, कल वाटर टैंक है ना, थोड़ा सा कुछ इमेजेस इसके जो रीइंफोर्समेंट की डिटेलिंग की इमेजेस होती हैं वो मैं प्रोवाइड कर दूँगा, उससे आपको थोड़ा सा और आइडिया लग जाएगा। ठीक है, चलिए, हाँ स्टेयर कल होगा। Good night.